देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर में कहना है तुम्हारे पास एक क्वाड्रिलेटरल गिवन है ए बी सी डी, इसकी नेमिंग कर लो, तुम जैसे मर्जी वैसे कर लो। यहाँ पे जो डायगोनल है दैट इज़ 24 मीटर्स, तो हमने बी डी ले लिया 24 मीटर्स। एक जो परपेंडिकुलर है ए वो 13 मीटर है, जो दूसरा परपेंडिकुलर है C F that is 8 metres, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एरिया निकालना है इसका, तो हमको पता है कि एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल का फॉर्मूला क्या होता है। सारे एरियाज तुम लोग ना कहीं नोट डाउन कर लेना, अपनी स्टडी टेबल के ऊपर लगा देना एक शीट पर, तो जब बार बार देखोगे तो याद हो जाएगा। क्या होता है, half into diagonal into H one plus H two, ठीक है। अब देखो चलो इसमें हम वो करते हैं, पुट करते हैं, तो ये इसको हाईलाइट कर देते हैं थोड़ा सा ताकि तुम लोग को सारे एरियाज जो है वो याद हो जाए, ठीक है। चलो तो ये क्या हो जाएगा, हाफ इंटू डायगनल कितना है बेटा, डायगनल इज 24, एक हाइट है 13, दूसरी हाइट है 8, ठीक है। तो ये हो जाएगा 12, 12 इंटू ये हो जाएगा 21, ठीक है। इसको ज़रा मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा 252 मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल आ गया 252 मीटर स्क्वायर।